सुप्रभात। प्यारे बच्चों, कल हमने वाच्य के अंतर्गत जाना था कि वाच्य किसे कहते हैं और वाच्य के कितने भेद हैं, कर्तृवाच्य और अकर्तृवाच्य। आज भाग दो के अंतर्गत हम आपको बताएंगे कि अकर्तृवाच्य के कितने भेद हैं। तो बच्चों, अकर्तृवाच्य के दो भेद हैं, पहला है कर्मवाच्य और दूसरा है भाववाच्य। बच्चों, कर्मवाच्य क्या है, कर्म क्या है? मैंने आपको कर्तृवाच्य में बताया था जिसमें कर्ता प्रधान होता है। कर्मवाच्य, कर्म अर्थात ऑब्जेक्ट, ठीक है बच्चे, जिसमें कर्म प्रधान होगा वो कर्मवाच्य होगा। तो जिस वाक्य में क्रिया के लिंग और वचन कर्म के अनुसार होते हैं वह वाच्य बिंदु कर्ता ना होकर कर्म होता है, उसे कर्मवाच्य कहते हैं। उदाहरण, उदाहरण में देखेंगे, पहला उदाहरण देखिए, हरीश द्वारा पत्र पढ़ा गया। ठीक है बच्चों, अब हम इसमें प्रश्न लगाते हैं, क्या हरीश द्वारा क्या पढ़ा गया, तो उत्तर हमें मिला पत्र। और पत्र क्या है? ऑब्जेक्ट है, कर्म है। तो जहां कर्म प्रधान होता है वहां कर्मवाच्य। तो यहाँ पर कर्म हमारा प्रधान है, पत्र प्रधान है, क्या पढ़ा गया? पत्र। तो ये हुआ कर्मवाच्य। आगे बढ़ते हैं, दूसरा देखिए, प्रेमचंद द्वारा गोदान लिखा गया है। प्रेमचंद द्वारा क्या लिखा गया है? गोदान। गोदान क्या हुआ? कर्म, तो कर्मवाच्य। आगे देखते हैं तीसरा उदाहरण, प्रधानमंत्री द्वारा उद्घाटन किया गया था। अब यहाँ पर प्रधानमंत्री द्वारा क्या किया गया था, तो हमें उत्तर मिलता है उद्घाटन। तो उद्घाटन क्या है? कर्म है। आगे देखिए चौथे वाले उदाहरण में, बालक द्वारा पत्र लिखा जाता है। तो बालक द्वारा क्या लिखा जाता है? पत्र। पत्र कर्म है, ऑब्जेक्ट है, इसलिए कर्मवाच्य। अब कर्मवाच्य को कैसे पहचाना जाए, तो इसकी पहचान का क्या तरीका है, देखिए बच्चों, कर्मवाच्य में कर्ता का लोप हो जाता है या कर्ता के साथ द्वारा और के द्वारा लग जाता है। अब मैं कह कहूँ कि हरीश पत्र, हरीश द्वारा पत्र पढ़ा गया, इसको मैं यदि कर्तृवाच्य में कहूँ तो मैं कहूँगी कि हरीश पत्र पढ़ रहा है, तो उसमें कर्ता प्रधान हो जाएगा, कौन पत्र पढ़ रहा है? हरीश। लेकिन मैंने यहाँ द्वारा का प्रयोग करके क्या किया कि मैंने कर्ता का लोप कर दिया। ठीक है, तो यहाँ कर्ता के साथ द्वारा और के द्वारा या से जोड़ा जाता है, इस कारण कर्ता गौण हो जाता है तथा उसमें सकर्मक क्रियाएं प्रयुक्त होती हैं।
बेटा देखिए यहाँ पर कर्म है तो कर्मवाच्य हमेशा सकर्मक ही होता है। सकर्मक क्या होता है बेटा? सकर्मक क्रिया कौन सी होती है? जिसमें सदैव कर्म हो। मैं कह रही हूँ राधा नाच रही है, तो राधा नाच रही है में कर्म नहीं है, इसलिए वो अकर्मक है। मैं कहती हूँ कि राधा घुंघरू पहनकर नाच रही है, अब यहाँ घुंघरू आ गया तो घुंघरू क्या है? कर्म है, तो इसलिए सकर्मक हो गया। तो कर्म वाच्य में कर्म की प्रधानता होती है, इसलिए कर्म वाच्य सदैव क्या होता है? क्या होता है बच्चों? कर्म की प्रधानता होती है कर्मवाच्य में हमेशा, इसलिए वो सदैव सकर्मक ही होता है, उसमें सकर्मक क्रियाएं ही प्रयुक्त होती हैं। चलिए अब आगे देखते हैं भाववाच्य को। तो भाववाच्य में क्या है बेटा? देखिए कि जिन वाक्यों में वाच्य बिंदु न कर्ता हो न कर्म हो, बल्कि क्रिया का भाव ही मुख्य हो, उसे भाववाच्य कहा जाता है। उदाहरण देखते हैं, यानी कि यहाँ पर कर्ता भी प्रधान नहीं होगा, कर्म भी प्रधान नहीं होगा, यहाँ कौन प्रधान होगा? भाव प्रधान होगा। उदाहरण देखते हैं कुछ। उससे चला नहीं जाता, तो उससे चला नहीं जाता, देखिए यहाँ भाव की प्रधानता है, भाववाच्य सदैव जो है अकर्मक ही होता है। तो बच्चे से दौड़ा नहीं जाता, मुझसे इस पलंग पर नहीं सोया जाएगा, उससे रोया नहीं जा सकता। तो बच्चे देखिए इसमें पहचान का क्या तरीका है कि यहाँ भाव की प्रधानता होती है, क्रिया सदा एक वचन होती है। देखिए उससे चला नहीं जाता, ये क्या है? एक वचन है। लिंग सदैव पुल्लिंग होता है इसमें, ठीक है, चाहे लड़की का ही एग्जाम्पल क्यों ना दें, विमला से खाया नहीं जाता। अब विमला लड़की है लेकिन हम उसके लिए बोलेंगे विमला से खाया नहीं जाता, क्योंकि इसमें लिंग जो है सदैव पुल्लिंग होगा, अन्य पुरुष में होगा, तथा क्रिया सदैव सामान्य भूतकाल में ही रहेगी, नहीं जा सकता, नहीं सोया जाएगा, क्रिया सदैव सामान्य भूतकाल में ही होगी। तो बच्चों आगे देखते हैं कि वाच्य संबंधी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु, यानी ध्यान रखने योग्य बातें क्या हैं हमारी। नंबर वन पर देखिए, पहले नंबर पर कि कर्तृवाच्य में अकर्मक व सकर्मक दोनों प्रकार की क्रियाओं का प्रयोग होता है। ठीक है बेटा, यहाँ पर मैंने कर्म और भाव बताया, इससे पहले भाग एक में मैंने आपको कर्तृवाच्य बताया था। तो कर्तृवाच्य में क्रिया सदैव सकर्मक और अकर्मक दोनों प्रकार की होती है, और कर्मवाच्य में क्योंकि कर्म होता है इसलिए क्रिया सदैव सकर्मक ही होती है।
और भाववाच्य में सदैव क्रिया अकर्मक ही होती है। तो आपको क्या समझ आया कि कर्तृवाच्य में सकर्मक अकर्मक दोनों होती है, कर्मवाच्य में सिर्फ सकर्मक होती है, भाववाच्य में सिर्फ अकर्मक होती है। आगे देखिए, कर्मवाच्य तथा भाववाच्य में कर्ता के बाद द्वारा, के द्वारा या से का प्रयोग लगा होता है। तो यहाँ पर आपने देखा था कि हमने द्वारा का प्रयोग किया था और इसमें देखिए हमने से का प्रयोग किया था। तो कर्मवाच्य और भाववाच्य में कर्ता के बाद द्वारा और के द्वारा या से का प्रयोग आता है। अब आगे देखते हैं, कर्मवाच्य तथा भाववाच्य के निषेधात्मक वाक्यों में जहाँ कर्ता से परसर्ग का प्रयोग होता है वहाँ असमर्थता सूचक अर्थ की अभिव्यक्ति होती है। जैसे मुझसे किताब नहीं पढ़ी जाती, नहीं असमर्थता सूचक, उससे रोया नहीं जा सकता, नहीं बच्चे से दौड़ा नहीं जाता, नहीं। तो हमने क्या बताया आपको कि यहाँ पर असमर्थता सूचक अर्थ की अभिव्यक्ति होती है। तो आगे देखिए, कर्तृवाच्य के सकारात्मक व सकारात्मक वाक्यों में सामर्थ्य को सूचित किया जाता है। हिंदी में क्रिया का एक ऐसा रूप भी है जो कर्मवाच्य की तरह प्रयुक्त होता है, वह है सकर्मक क्रिया से बना उसका अकर्मक रूप, जिसे हम व्युत्पन्न अकर्मक कहते हैं। उदाहरण देखेंगे, जैसे गिलास टूट गया, तोड़ना से टूटना रूप है यहाँ पर। तो बच्चों हमने क्या देखा? हमने देखा कि अकर्तृवाच्य के दो भेद हैं, कर्मवाच्य, भाववाच्य, दोनों की पहचान देखी हमने और हमने वाच्य संबंधी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखे। तो भाग दो यहीं हम समाप्त करते हैं और ये आपको जो नोट्स दिए जा रहे हैं इसे अपनी हिंदी की पुस्तिका में लिखिएगा और इसको अच्छे से समझिएगा। भाग तीन के साथ हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।